हेलो दोस्तों, स्वागत करता हूं आपके अपने ही चैनल टॉक्स फॉर यू में। दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आप सभी को बताने वाला हूं कि St. Xavier's College Ranchi में यूजी कोर्सेज, बीए, बीकॉम और बीएससी का फर्स्ट सिलेक्शन लिस्ट कब आएगा और जब फर्स्ट सिलेक्शन लिस्ट आ जाएगा तो उसके बाद सबसे पहले आपको क्या करना चाहिए, मतलब कि आपका फर्स्ट स्टेप क्या होना चाहिए। तो जिन स्टूडेंट्स को फर्स्ट सिलेक्शन लिस्ट का बेसब्री से इंतजार है, सभी इस वीडियो को केयरफुली वॉच करना और बाकी जिनको फर्स्ट सिलेक्शन लिस्ट से कोई मतलब नहीं है वो वीडियो को स्किप कर सकते हैं, ठीक है। तो अब और अधिक टाइम वेस्ट न करते हुए चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। लेकिन उससे पहले जो स्टूडेंट्स हमारे चैनल पे नए हैं और इस तरह का इन्फॉर्मेटिव वीडियो पाना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और साथ में इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Telegram ग्रुप का भी लिंक मिलेगा आपको, उसको भी जरूर ज्वाइन कर लेना, ठीक है। तो चलिए अब हम यहाँ पे बात करते हैं कि आपका फर्स्ट सिलेक्शन लिस्ट कब आएगा और एडमिशन कब स्टार्ट होगा। और मुझे मालूम है कि ये क्वेश्चन आपके मन में भी आ रहा होगा क्योंकि आप देख रहे हैं कि लगभग सारे कॉलेजेस में क्लासेस भी स्टार्ट हो चुके हैं या फिर कुछ में अभी तक नहीं भी हुए हैं तो जल्दी ही हो जाएंगे। तो जाहिर सी बात है कि आप ये ज़रूर सोच रहे होंगे कि आपका फर्स्ट सिलेक्शन लिस्ट कब आएगा और आपका एडमिशन कब स्टार्ट होगा, क्योंकि अब आपका एंट्रेंस टेस्ट भी हो चुका है। तो चलिए अब आपको जो आपका क्वेश्चन है उसका आंसर भी दे देता हूँ, मतलब कि आपका यहाँ पे कब फर्स्ट सिलेक्शन लिस्ट आएगा वो चलिए बता देता हूँ, ठीक है। तो दोस्तों अब मैं आप सभी को बता दूँ कि अब आपको ज़्यादा इंतज़ार करना नहीं पड़ने वाला है, क्योंकि जैसे कि मुझे मालूम है सात और आठ अगस्त को जो है आपका एंट्रेंस टेस्ट लिया गया था कॉलेज के द्वारा। और अक्सर देखा गया है कि St. Xavier College में जब भी एंट्रेंस एग्ज़ाम लिया जाता है तो उसके बाद एक सप्ताह में ही जो है आपका फर्स्ट सिलेक्शन लिस्ट भी जारी कर दिया जाता है। तो अब आप खुद से कैलकुलेट कर लीजिए कि आपका फर्स्ट सिलेक्शन लिस्ट कब तक आ सकता है। तो इसका मतलब ये है कि 15 अगस्त से पहले आपका जो फर्स्ट सिलेक्शन लिस्ट है उसका आने का पूरा का पूरा उम्मीद है, ठीक है। तो थोड़ा दिन और सब्र रखिए, आपका फर्स्ट सिलेक्शन लिस्ट आ जाएगा और फिर एडमिशन भी स्टार्ट हो जाएगा। अब चलिए बात करते हैं कि उसके बाद क्या करना है। वैसे अभी बता दूं कि जब भी सिलेक्शन लिस्ट आएगा तो डिटेल में जो भी प्रोसेस होगा वो मैं बता दूंगा, लेकिन अभी मैं आपको यहाँ पे बता दूं कि जब भी आप पे आपका सिलेक्शन लिस्ट आ जाएगा तो सबसे पहले आपको चेक करना है आपका नाम आया या फिर नहीं आया है। सिलेक्शन हो चुका होगा तो जो भी एडमिशन का प्रोसेस रहता है, जैसे कि आपको यहाँ पे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन वगैरह कराना है, एडमिशन फ़ी पेमेंट करना है, मतलब कि यही सारा जो प्रोसेस है वो आपको करना पड़ेगा। बाकी यहाँ पे ज़्यादा आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। जब भी यहाँ पे फर्स्ट सिलेक्शन लिस्ट आ जाएगा तो डिटेल में मैं बता दूंगा कि क्या करना है, बस आप हमारे साथ जुड़े रहें। तो दोस्तों I hope आप सभी को सभी चीज़ें समझ में आ गया होगा। अगर कुछ भी पूछना हो तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ लेना या फिर Telegram ग्रुप में भी आकर के पूछ सकते हो। तो आज के वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।